बहुजन समाज पार्टी को छोड़कर कांग्रेस में शामिल हुए नसीमुद्दीन सिद्दीकी की विधान परिषद की सदस्यता रद्द कर दी गई है। बहुजन समाज पार्टी द्वारा मंगलवार को जारी एक प्रेस विज्ञप्ति के अनुसार सिद्दीकी को दल बदल कानून के तहत 22 फरवरी 2018 से अयोग्य घोषित कर दिया गया है। उनके कांग्रेस में शामिल होने के बाद बहुजन समाज पार्टी ने दल बदल कानून के तहत उन्हें अयोग्य ठहराने के लिए विधान परिषद के सभापति रमेश यादव को याचिका दी थी। बहुजन समाज पार्टी के महासचिव सतीश मिश्रा द्वारा जारी एक बयान के अनुसार नसीमुद्दीन सिद्दीकी 23 जनवरी 2015 को बहुजन समाज पार्टी की ओर से विधान परिषद के सदस्य के रूप में निर्वाचित हुए थे। उन्होंने 22 फरवरी 2018 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की औपचारिक रूप से सदस्यता ग्रहण कर ली थी। इसके बाद विधान परिषद में बहुजन समाज पार्टी के नेता ने दल परिवर्तन के आधार पर निरर्हता नियमावली उन्नीस सौ सतासी के अंतर्गत नसीमुद्दीन सिद्दीकी को 22 फरवरी 2018 से विधान परिषद की सदस्यता से अयोग्य घोषित किए जाने हेतु याचिका प्रस्तुत की थी। बयान में कहा गया कि लंबी सुनवाई के बाद विधान परिषद के सभापति ने मंगलवार को अपना निर्णय दिया है और 22 फरवरी 2018 से सिद्दीकी को विधान परिषद की सदस्यता से अयोग्य घोषित किया गया है।